नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Bhaiyaji Technical. आज आपसे बात करने वाला हूं चाइनीज़ कंपनी ZTE द्वारा लॉन्च नया प्रोडक्ट जिसका नाम है Blade A2 Plus। जी हाँ दोस्तों, आपको याद होगा ZTE बहुत ही पुरानी चाइनीज़ कंपनी है, बहुत सारी मैन्युफैक्चरिंग पार्ट्स भी बनाती है बहुत सारी चीज़ों के साथ में। तो भारतीय बाज़ारों में इन्होंने ट्राई किया है इस समय जो भी ट्रेंड चल रहा है ज़्यादा रैम देने और ज़्यादा बैटरी का, जो कि ये साल का प्रचलन रहने वाला है, उसी में बहती गंगा में हाथ धोने के लिए कहते हैं ना बहती नदी, उसमें हाथ धोने के लिए इन्होंने लॉन्च कर दिया है Blade A2 Plus, जो कि China में पिछले दो महीने पहले लॉन्च हुआ था। काफ़ी अच्छी कीमत में थी, लेकिन उसे कम कीमत में देखा गया, भारतीय बाज़ार में लॉन्च हो गया है। दो वेरिएंट में लॉन्च हुआ था China में, तीन जी बी और चार जी बी रैम के साथ में, लेकिन भारतीय बाज़ार में जो पीस लॉन्च हुआ है आज शुक्रवार को तीन फरवरी 2017 को, वो है चार जी बी का वेरिएंट। तो आपको बता दूं ये दो कलरों में आएगा, ये एक कलर है ग्रे और दूसरा कलर है गोल्ड। दोनों की कीमत जो रखी गई है वो ग्यारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे, चार जी बी वेरिएंट, बत्तीस जी बी इनबिल्ट मेमोरी के साथ में। इसकी जो खास बातें वो आपको बताऊंगा, साथ ही साथ इस कैटेगरी में जो भी कंपैरिजन करूंगा और दूसरे ब्रांड के साथ में क्या आप उसको ले सकते हैं या इसको ले सकते हैं, और देखेंगे कौन सा बेहतर प्रोडक्ट है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। उसके पहले बता दूं, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि टेक रिलेटेड जैसे वीडियोस आते रहेंगे। आपको दिखा दूं, ये एक्सक्लूसिव फ्लिपकार्ट पे ऑनलाइन मटेरियल है, मिलने वाला है ZTE द्वारा Blade A2 Plus ग्यारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में। एक हज़ार रुपये तक आपको एक्सचेंज ऑफर है, extra off thousand on exchange. आप एक्सचेंज करेंगे डिवाइस तो मिल जाएगा आपको। छः फरवरी से रात को बारह बज के एक मिनट से मिलना चालू हो जाएगा। फुल एच डी की स्क्रीन है, साढ़े पाँच इंच की, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी जो इसकी खूबी है, और चार जी बी रैम, बत्तीस जी बी इनबिल्ट मेमोरी के साथ में। मेमोरी में कोई समझौता नहीं है। यही एक ही वेरिएंट है, दूसरा वेरिएंट हम सोच रहे थे कि आएगा लेकिन नहीं आया है। बारह हज़ार रुपया जो कि एक कॉम्पिटिटिव प्राइस है मिड रेंज के जो प्रोडक्ट्स है मार्केट में इस समय आ चुके हैं उसके बारे में। तो ये आप अगर वेबसाइट पे जाएंगे यहाँ पे तो आपको पता चलेगा कि ये जो प्रोडक्ट है ये आने वाला है बहुत ही जल्द, कमिंग सून। आप इसको यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस डालकर नोटिफाई कर सकते हैं। अगर आपको प्रोडक्ट लेना है तो उसकी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। छः तारीख यानी मंडे से मिलना चालू हो जाएगा। और एक्सिस बैंक के एक्सिस बस जो क्रेडिट कार्ड है उससे लेंगे तो आपको पाँच परसेंट ऑफर मिलेगा, बैक कैशबैक मिलेगा, थाउजेंड रुपीज़ आपको, और मोबाइल कोई रिटर्न करते हैं तो उस पर मिलेगा। तो एक करीब और सस्ता पड़ जाएगा अगर आप ये सारी सर्विसेज को इस्तेमाल कर पाए तो। चलिए प्रोडक्ट के बारे में जानते हैं। प्रोडक्ट में चार जी बी रैम, बत्तीस जी बी वेरिएंट के साथ में एक सौ अट्ठाईस जी बी आप एक्सपांड कर सकते हैं क्योंकि हाइब्रिड सिम के साथ में है। ये फ़ोन में वैसे कुछ खास है नहीं, आपको इसकी जो मेन आइटम है वो मैं बता देता हूँ। ये पाँच हज़ार एम एच की बैटरी के साथ में आता है, एक इसकी अच्छी खूबी है, और इस प्राइस रेंज पे आपको चार जी बी की रैम मिलती है। बाकी छोड़ दिया जाए तो इसमें कुछ खास है नहीं। इसमें प्रोसेसर वगैरह भी एक नॉर्मल सा प्रोसेसर और कुछ मुझे उतना खास खास लगा नहीं है, मैंने देख लिया है। इसके अंदर सिर्फ फुल एच डी की स्क्रीन मिल जाएगी आपको, वन ज़ीरो एट ज़ीरो की फुल एच डी की रिजोल्यूशन है और फुल एच डी के वीडियो ले सकता है, कैप्चर कर सकता है। आगे का जो कैमरा है इसका काफ़ी आठ मेगापिक्सल का है, वाइड एंगल सेल्फी ले सकता है, और इसका स्क्रीन जो है flash की तरह काम करेगा नाइट लाइट मोड में। और ये मीडियाटेक प्रोसेसर के साथ में आता है। इसका बैक कैमरा जो तेरह मेगापिक्सल का ऑटो फोकस कैमरा है वो आपकी फ़ोटो ले लेगा, लेकिन इसमें कुछ खास स्पेसिफिकेशन दिखाया नहीं गया कि क्वालिटी है ये है वो है। एक नॉर्मल सा सिर्फ सिस्टम में लगा दिया गया है, सिर्फ बैटरी और इनको रैम के बेस पे बेचना है। तो मीडियाटेक का एक नॉर्मल सा प्रोसेसर है। मीडियाटेक का मैं बता दूँ ये कौन सा है, सिक्स सेवन फाइव जीरो का प्रोसेसर है, ये एल टी कैट सिक्स का प्रोसेसर है। उतना हाई फंडू नहीं है क्योंकि अगर आपको बता दूँ मैं क्वालकॉम और मीडियाटेक में कंपैरिजन करें, जो जैसे कि अभी इसी रेंज में 625 का स्नैपड्रैगन को आ रहा है, अगर इन दोनों कंपैरिजन करें तो स्नैपड्रैगन हमेशा जीतता है क्योंकि जो प्रोसेसिंग स्पीड वगैरह है उसकी काफ़ी अच्छी है। ये देख सकते हैं एक्चुअली इसका सीपीयू जो है वो 2.2 गीगाहर्ट्ज़ तक दिखाई देता है, यहाँ पे 1.8 दिखाया है। तो ये सारी चीज़ें हैं इसमें, दोनों आठ कोर के हैं और इसका जो कॉर्टेक्स का जो ए सेवेंटी टू का है ये इसके अंदर चलता है टू गीगाहर्ट्ज़ के स्पीड पे और ये चलता है 1.5 गीगाहर्ट्ज़ के स्पीड पे। तो ये इसमें ऐसी सारी चीज़ें हैं। इसका जो चार जो ए ऑक्टा कोर है तो चार कोर जो है ए फिफ्टी थ्री के जो वन पॉइंट फाइव गीगाहर्ट्ज़ पे चलेंगे, बाकी ये चार कोर जो है वो चलते हैं वन पॉइंट जीरो गीगाहर्ट्ज़ पे। वेरस अगर आप सिक्स ट्वेंटी फाइव में देखें तो इसके चार कोर जो है ए सेवेंटी टू के हैं जो कि टू गीगाहर्ट्ज़ पे चलते हैं और बाकी के चार कोर जो है वो ए फिफ्टी थ्री के हैं जो कि वन पॉइंट फाइव गीगाहर्ट्ज़ पे चलते हैं। तो ओवरऑल सी पी यू का परफॉर्मेंस इसमें ज़्यादा है और भी बहुत सारे फीचर्स है, मैं उस प्रोसेसर के डीप में नहीं जाऊँगा। ये बैक कैमरा में जो रियर flash आता है आगे वाली स्क्रीन की तरह, स्क्रीन इसकी काम करेगी flash की तरह, वीडियो रिकॉर्डिंग फुल एचडी कर सकते हैं। फोर एक्स का ऑप्टिकल जूम है इसके अंदर, फोर जी डुअल सिम है, एक ही सिम फोर जी पे चलेगा एट ए टाइम, तो उसको ध्यान रखिएगा। जियो सिम इस्तेमाल कर सकते हैं आप आराम से। Accelerometer, proximity sensor, light sensor और fingerprint sensor के साथ में आता है। फिंगरप्रिंट बैक साइड पे दिया गया है। इसकी एक वीडियो है, आ, मैं दिखाना चाहूँगा आपको, काफ़ी अच्छी बनाई इन्होंने, लेकिन उतना एक अपीयरेंस नहीं दे पाए जो देना चाहिए था इनको। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी के साथ में आता है जो डुअल चार्जिंग के साथ में है, यानी कि आप दूसरे को भी चार्ज कर सकते हैं, रिवर्स चार्जिंग जिसको कहते हैं, दूसरे भी मोबाइल को भी चार्ज कर सकते हैं। इसमें पाँच हज़ार एम एच की पावरफुल बैटरी है जो कि फास्ट चार्जिंग के साथ में आता है। काफ़ी अच्छी है, कंपनी कहना फिफ्टी परसेंट चार्ज कर देगी आपकी मोबाइल को एक घंटे के अंदर। साढ़े पाँच इंच की फुल एच डी है, पैनोरामा सेल्फी वगैरह ले सकते हैं आप इसके अंदर, ब्राइट शॉट नाइट वगैरह में ले सकते हैं। इन्होंने दिखाया है, ये वीविंग पर्पज़ के लिए है, लेकिन कैमरे के बारे में कुछ खास भी दिखाई नहीं है, जिसकी वजह से कैमरा के बारे में हम कुछ कह नहीं सकते हैं। हाइब्रिड सिम स्लॉट है, दूसरा सिम आपको एक सौ अट्ठाईस जी बी तक बढ़ा सकते हैं, दूसरे सिम में आप मेमोरी लगा के एक सौ अट्ठाईस जी बी तक। और मीडियाटेक का इसमें प्रोसेसर है जो कि M T six one five zero है, जी पी यू जिसकी माली एट सिक्सटी है, डुअल जी पी यू के साथ में आता है, android Marshmallow के साथ में आता है। और इसमें बता दूं इसके ऊपर जो ओ एस का लेयर है M I Mi favour three point five zero, three point five का है। तो ऐसी सारी चीज़ें हैं इसके अंदर, बाकी कुछ इसने इन्होंने खास दिखाया नहीं है।
यदि उसके कंपेयर में आप Redmi Note 4 को कंपेयर करें तो Redmi Note 4 काफ़ी अच्छा है। इसके ऑलरेडी तीन सेल हो चुके हैं और तीनों में सोल्ड आउट हो गया है। ये तीन वेरिएंट में आता है, आपको पता ही होगा। ये मैं दिखा रहा हूँ चार जी बी चौंसठ जी बी का। एक हज़ार रुपये अगर आप ज़्यादा डालेंगे तो बत्तीस जी बी की मेमोरी भी आपको इंटरनल ज़्यादा मिल जाएगी। हालांकि ये भी हाइब्रिड है, लेकिन इसकी सेल काफ़ी है, काफ़ी टिकाऊ है। इसका मार्केट भी काफ़ी ज़ोरदार के है। यदि आप दोनों में से मुझे चॉइस बोलेंगे तो आप इसका एक लो वेरिएंट भी आता है, वो आपको मिल जाएगा तकरीबन ग्यारह हज़ार रुपये का, तीन जी बी बत्तीस जी बी के साथ में वो ले सकते हैं। अगर आपकी पैसे की प्रॉब्लम नहीं है तो एक हज़ार रुपये डाल के आप ये ले सकते हैं। काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है, इसके प्रोसेसर भी अच्छा है, कैमराज भी अच्छे हैं, बहुत सारे मोड्स के साथ में आता है। हालांकि इसमें एक हज़ार एम एच की बैटरी आपको कम मिलेगी, लेकिन बाकी आपको देखा जाए तो इन टर्न आपको बहुत सारी चीज़ें मिलने वाली हैं। इसके सर्विस सेंटर्स भी India में काफ़ी सारे हो गए हैं। तो यदि कोई मुझसे रिकमेंड करना चाहेगा कि आपको कि Redmi Note 4 recommend करेंगे या फिर ये आपका ZTE Blade 2 करेंगे, तो मैं रिकमेंड करूँगा Redmi Note 4 आप ले सकते हैं। बिंदास आंख बंद करें, काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है इस प्रोडक्ट के कंपैरिजन में। चलिए फिर आपको Bhaiyaji Technical देखने के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो। और फिर भी ये प्रोडक्ट इतना ख़राब नहीं है जितना आ, लोगों ने सोचा होगा। अच्छा खासा प्रोडक्ट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसके अंदर। सिर्फ ये है कि अगर Redmi Note 4 से कंपेयर करेंगे तो Redmi Note 4 खरा उतरता है, बस, बाकी इसमें कुछ नहीं है। चलिए Bhaiyaji Technical देखते रहिए, आपका दिन शुभ हो।